हेलो फ्रेंड्स, आज के वर्कशॉप में मैं आप सभी को इस BLDC ceiling fan को इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। ये मेरा motor है और ये जो नीचे वाला पार्ट है, ये दोनों ये प्लास्टिक का प्लास्टिक का बॉडी है और ऊपर वाला जो ये मेटल का पार्ट्स है। इसके ऊपर इसके बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है। इसका मॉडल नंबर जो है वो आईटोन है, ये orient कंपनी का है। ये 230 वोल्ट से लेकर 240 वोल्ट पर ये अच्छे से वर्क करता है। इसका जो आरपीएम है 370 है, यानी कि एक वेट में 370 बार ये रोटेट करेगा। यानी कि नॉर्मल जो फ़ैन होता है उसका भी लगभग इससे थोड़ा इसी के आसपास होता है, शायद 350 340 के आसपास होता है। इससे उससे ये थोड़ा सा ज़्यादा स्पीड है नॉर्मल ceiling fan के के कंपेरिजन में। और सबसे पहले हम इसमें इस रॉड को इंस्टॉल करेंगे। इस रॉड में आप देख सकते हो ये एक्सटेंशन रॉड है। इस फ़ैन को थोड़ा सा नीचे करने के लिए इस रॉड को लगाया जाता है। ऊपर भी तीन होल है और नीचे भी तीन होल है। तो हमें फ़ैन में कौन से तरफ से हमें लगाना है, तो आप देख सकते हो जहाँ पे ये कटा हुआ मार्क दिखे, जिस साइड में ये जो कटा हुआ नीचे में आप देख सकते हो कटा हुआ मार्क है, इसे आपको हमेशा फ़ैन में लगाना है। क्योंकि जब आप इस, इसे इसमें टाइट करते हो और इसको स्क्रू लगाते हो तो इसका जो रॉड है इसमें पूरे टाइट होना चाहिए। तो नीचे में कटा हुआ है तो ये आसानी से टाइट हो जाएगा और ऊपर में नहीं कटा हुआ जब आपको उसे लगाओगे बहुत टाइट करोगे तो ये हो सकता है कि आपका जो ये रॉड है वो फट जाए, इसीलिए इस टाइप से ये कटा हुआ बनाया रहता है। और यहाँ पर एक टेप चिपकाया हुआ है और इसके अंदर एक स्क्रू लगा हुआ है। इस टेप के ऊपर लिखा हुआ है जब आप इस रॉड को इंस्टॉल करते हो तो उसके बाद उसके बाद आपको इस स्क्रू को ज़रूर से लगाना है। तो पहले हम इसके टेप को हटा देते हैं और देखते हैं कौन सा स्क्रू है, आखिर है क्या यहाँ पे। और इस टेप को ऊपर में हम लगा दे रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो स्क्रू है सिर्फ इसमें रखा हुआ है, इसमें ये स्क्रू को टाइट करने के लिए कुछ नहीं है। इसका मतलब इसमें होगा कुछ टाइट करने के लिए। आप देख सकते हो यहाँ पर एक होल है, इसी में हमको इस स्क्रू को टाइट करना है। ये शायद अपने सेफ्टी पर्पज़ के लिए दिया हुआ है। और यहाँ पे भी एक ऊपर में स्क्रू है, तो इसे हम निकाल लेंगे, क्योंकि जब हम इसका कवर लगाएंगे, ऊपर वाला कवर और नीचे वाला कवर, तो ये लगाने में दिक्कत होगा, तो इसे हम निकाल देंगे। और ये जो है जब आपका गर्मी बहुत ज़्यादा रहता है तो आपका जो पाइप पाइप है वो फैलता है, उसके पर्पज़ से दिया हुआ रहता है कि आप इसे निकाल दो। यदि गर्मी में यदि आप फैल ये एक्सपेंड हो इस ये पाइप, तो यहाँ पे आके मतलब एक्सपेंड हो सकता है, इसी के रीजन से ये दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम इसमें वायर देंगे, ऊपर वाले होल से देंगे और नीचे वाले से हम निकाल लेंगे इस टाइप से। फिर हम एक कवर को इस टाइप से लगा देंगे और दूसरे को हम इधर से लगा देंगे। दोनों को अपोजिट डायरेक्शन में लगाना है, एक के माउथ को ऊपर को या दूसरे के माउथ को नीचे में लगा देना है। फिर हम इसे इस टाइप से इस वायर को निकाल देंगे और वायर को निकालने के बाद हम इस जो एक्सटेंशन रॉड है इसे हम इसमें लगा देंगे। आपको वीडियो को प्रॉपर देखना है, ध्यान से देखना है, क्योंकि हम इस वीडियो में सारा चीज़ बताया गया है। आपको हर एक चीज़ इसमें बताया गया है, हर एक पॉइंट को स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताया गया है। तो हम इसको इसमें लगा देंगे और आपको देखना है कि सारा होल जो है एक दूसरे में मिलना चाहिए, तभी ये जो रॉड है एक्सटेंशन रॉड ये इसमें लग पाएगा। नहीं तो यदि यदि सारा होल नहीं मिलेगा तो ये इसका स्क्रू इसमें नहीं लग पाएगा। आप देख सकते हो इसे हम लगा दिए हैं। सारा स्क्रू लगाने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा अच्छे से। उसके बाद यहाँ पे हमें एक ये इस टाइप का स्क्रू मिलता है इसमें लगाने के लिए। तो इसके सारा पहले पिन को निकाल देंगे, इसके स्क्रू के को भी निकाल देंगे और लगा देंगे। इसमें जो ये प्लास्टिक दिया हुआ है इसे भी आपको लगाना है, इसे आपको नहीं निकालना है। यदि आप नहीं नहीं भी लगाते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये ये कंपनी दिया हुआ है तो सेफ्टी पर्पज़ के लिए आप इसे लगाना है। और यहाँ पे दो इसका जो नट है वो दो दिया है, तो उसे आपको अच्छे से टाइट कर देना है। एक को पहले टाइट कर देना है, फिर दूसरे को भी बहुत ही अच्छे से टाइट कर देना है। और उसे टाइट करने के बाद इसका जो ये पिन है उसे ज़रूर आपको लगाना है। और यहाँ पर जो एक नट लगाना था उसे भी हम लगा दिए और लगाने के बाद हम इसका वायर का कनेक्शन कर देंगे, जिसमें हम टू ट्वेंटी वोल्ट का सप्लाई देंगे उसे हम इसमें लगाना है। नॉर्मल जो ceiling fan रहता है उसमें तीन वायर रहता है, लेकिन इसमें ओनली दो वायर है, तो आपको इसमें कन्फ्यूजन होने की कोई ज़रूरत नहीं है। कोई भी वायर को आप किसी में भी लगा सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब हम इसका कनेक्शन कर देंगे अच्छे से, और आपको हर एक वायर को अच्छे से टाइट कर देना है, हर एक स्क्रू को भी अच्छे से टाइट कर देना है पिलास की मदद से, टेस्टर की मदद से। देख सकते हो इसमें हम सारा कनेक्शन कर चुके हैं। इस BLDC ceiling fan में हमें एक वायर मिलता है, ये सेफ्टी पर्पज़ के लिए है। यदि आपका एक्सटेंशन रॉड टूट जाता है तो इस इस वायर पे ये जो फैन है हैंग हो जाएगा, नहीं गिरेगा। और किस तरीक़ा से ये वायर लगाना है इसमें सारा चीज़ बताया गया है, आप इसे पढ़ सकते हो। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसे किस तरीक़ा से लगाना है। यहाँ पर जो अभी हम एक स्क्रू को टाइट कर किए थे, टेप निकाल के जहाँ पे स्क्रू एक लगाया हुआ था उसे हम निकाल देंगे और यहीं पे इसे हमें इंस्टॉल करना है। और इस ये जो किस तरीक़ा से इंस्टॉल करना है ये अभी मैं अच्छे से बता दूँगा, क्योंकि यदि कोई भी कारण से यदि आपका रॉड टूट जाता है या फिर कुछ भी प्रॉब्लम हो जाता है इसके रॉड में, यदि टूट जाता है तो ये नीचे नहीं गिरेगा ceiling fan, इस वायर के थ्रू लटक जाएगा, हैंग हो जाएगा। इसलिए आपको इस वायर को भी अच्छे से लगाना है और इस इसको इसमें लगा के इसके स्क्रू को बहुत ही अच्छे से टाइट कर देना है। यदि जब ये फैन चलता है तो इसमें थोड़ा सा वाइब्रेशन होता है, यदि ये स्क्रू इसमें से ओपन हो गया तब इस वायर का कोई कोई मतलब नहीं, नहीं रह जाएगा, इसीलिए आपको अच्छे से टाइट कर देना है। फिर इस वायर का जो लॉक है, यहाँ पर एक लॉक है, इसे निकाल देना है पहले, और फिर इस वायर को इस पाइप के अंदर से ऊपर की ओर निकालना है, जिसमें टू ट्वेंटी वोल्ट का सप्लाई जाएगा। जिस वायर की जिस वायर से उस उस वायर को जिस होल में लगाए हैं उसी वायर के थ्रू आपको ऊपर निकालना है। तो यहाँ को यहाँ पे जो वायर निकला हुआ है इस इस होल में निकालने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, तो पहले हम इस वायर को पूरा टोटली ऊपर निकाल देंगे और ऊपर निकालने के बाद हम इसे फिर से उस होल में डाल देंगे। अभी मैं आपको दिखाता हूँ एक्चुअली में आपको कैसे करना है, नहीं तो आप यदि डायरेक्ट डालोगे तो डालने में बहुत दिक्कत होगा और बहुत ही ज़्यादा टाइम भी लग जाएगा। आप देख सकते हो अभी हम इस इस होल से निकाल रहे हैं, लेकिन ये नहीं निकल पा रहा है। हम क्या करेंगे, इसके ऊपर वाला जो ढक्कन है ब्लैक होल, उसे हम निकाल देंगे और निकाल के निकाल के ऊपर वाले होल से हम पूरे वायर को निकाल देंगे। ये आप देख सकते हो हम इस वायर को ऊपर की ओर निकाल दिए हैं। यहाँ पे एक प्लास्टिक लगा हुआ था ब्लैक कलर का, उसे हम हटा दिए और हम ऊपर से निकाल दिए। अब हम इस वायर को इस होल से निकालेंगे। तो जहाँ से आपका वायर गया था मेन वायर जिसमें टू ट्वेंटी वोल्ट का सप्लाई रहता है, उसी होल दे के आपको इस वायर को भी निकालना है। ये आप देख सकते हो ये बहुत ही आसानी से इस टाइप से आप निकाल सकते हो। यदि आप कोई भी काम करते हो तो आप थोड़ा सा यदि दिमाग लगाओगे तो आप कोई भी काम को बड़े आसानी से कर दोगे।
इसीलिए आपको थोड़ा सा दिमाग लगा के कोई भी काम को कर, करना है। तो इसे हम लगा दिए, अब इसके ढक्कन को भी लगा देंगे। अब हम इस इसका जो ये लॉक है किस तरीका से आपको इस लॉक को लगाना है वो अभी मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि ये सेफ्टी पर्पज़ से है, इसीलिए आपको इस वायर को ज़रूर ज़रूर से लगाना है। ये नॉर्मली जो ये ceiling fan है वो इसका रॉड एक्सटेंशन रॉड नहीं टूटता है, लेकिन ये ये मतलब कि ये माना गया है कंपनी के द्वारा यदि कोई भी कारण से यदि टूट गया बाय द वे तो ये आपका सेफ्टी के लिए रहता है। तो हम क्या करेंगे, इसमें लगा देंगे। इस वायर का जो लॉक है उसमें दो प्लेट है और दोनों प्लेट में टोटल चार चार होल है। तो आपको कोई भी एक प्लेट में वायर को लगाना है। तो इस प्लेट के एक सिंगल साइड से आपको दोनों दोनों होल के वायर दोनों होल से वायर को निकालना है और दूसरे दूसरे साइड के दोनों होल से दोबारा निकाल देना है। उसके बाद इस स्क्रू को जब आप टाइट कर दोगे तो ये ऑटोमेटिक ये लॉक हो जाएगा। आप देख सकते हो इस तरीक़ा से आपको टाइट करना है और इसे आपको पिलास की मदद से टाइट कर देना है। और जब जब इसे आप छत में लगाते हो तो छत छत में जो भी रॉड है, छत के रॉड में आपको इसको फंसाना है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीक़ा से फंसाना है। जिस तरीक़ा से इस एक्सटेंशन रॉड का जो लोहा को फंसाते हो उसी तरीक़ा से आपको इसे भी फंसा देना है ताकि ये हैंग हो, ये, ये देख सकते हो इस तरीक़ा से हैंग होना चाहिए। ये जो वायर है वो बहुत ही मजबूत होता है, इसीलिए यदि एक्सटेंशन एक्सटेंशन रॉड टूट जाएगा तो ये वायर पे ये फैन हैंग हो जाएगा, लटक जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब हम इसे भी आपको लगा के दिखा दे रहे हैं इसे आपको किस तरीक़ा से लगाना है। ये लगाना शायद आप सभी को मालूम ही होगा, ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल ceiling fan में भी ये इसी तरीक़ा से लगाया जाता है। दोनों इस दोनों प्लेट को इस तरीक़ा से लगा देंगे और फिर हम इसके स्क्रू को अच्छे से टाइट कर देंगे और फिर हम इसका लॉक लगा देंगे। आपको एक बात का ध्यान रखना है, हर एक जगह जहाँ जहाँ पे लॉक है उस लॉक को आपको लगाना ही है। यदि आपका, क्योंकि ये फ़ैन जो है रोटेट करता है तो वाइब्रेशन होगा और वाइब्रेशन होगा, वाइब्रेशन होने के कारण ये जो स्क्रू है कभी कभी ढीला हो जाता है। यदि आप अच्छे से टाइट कर दोगे तो वो ढीला नहीं होता, लेकिन हो सकता है यदि कभी कभी ढीला हो, हो, हो गया और ये लॉक नहीं रहेगा तो ये स्क्रू बाहर निकल जाएगा और, और ये फ़ैन को फ़ैन गिर जाएगा ऊपर से नीचे। तो इसीलिए आपको जहाँ जहाँ पे लॉक है आपको लॉक ज़रूर से लगाना है। ये इस तरीक़ा से आपको लगा देना है, देख सकते हो इस तरीक़ा से आपको लगा देना है। चलिए इसे भी हम लगा देते हैं। उसके बाद मैं आपको ऊपर में छत में इसे इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। तो जब हम छत में इंस्टॉल करेंगे तो मैं अकेले ही वीडियो भी बना रहा हूँ और अकेले एक ये ceiling fan को इंस्टॉल भी कर रहा हूँ, तो वो वो तो मैं नहीं दिखा पाऊँगा। तो पहले हम क्या करते हैं, इसको इंस्टॉल कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको सारा चीज़ दिखाऊंगा किस तरीक़ा से हम इसे इंस्टॉल किए। और यहाँ पे नीचे में हम लॉक लगाना भूल गए थे तो इसे हम अभी भी लगा देते हैं। तो आपको हर एक चीज़ लगाने के बाद आपको लास्ट में ये ज़रूर से ध्यान देना है कि कहाँ कहाँ पे लॉक था, जहाँ जहाँ पे लॉक था वहाँ पे आपको लॉक लॉक लगा देना है। यदि आपका लॉक खो जाता है तो उसमें कोई दूसरा हार्ड वायर ले लेंगे और हार्ड वायर लगा के उसमें लगा देंगे। फिर ये मेरा रिमोट है, रिमोट के साथ हमें दो बैटरी भी मिलता है और ये इस पर अचानक से वो वर्क करता है। यहाँ पे आप एलईडी बल्ब आपको दिखेगा, जब आप इसमें से कोई भी बटन को प्रेस करोगे तो रिमोट में एक एलईडी बल्ब है वो ब्लिंक करेगा। तो इसे यहीं पे हमें इंस्टॉल करना है। सबसे पहले हम इसके कवर को हटा देंगे और इसके कवर को हटाने के बाद हम इस फ़ैन को, ceiling fan को इंस्टॉल कर देते हैं। देख सकते हो हम इस ceiling fan को इंस्टॉल कर दिए हैं। चलिए मैं आपको ऊपर जाकर दिखा देता हूँ किस तरीका से हम इसके, इसमें जो वायर था उसे लगाए और इस एक्सटेंशन रॉड को भी इसमें हम किस तरीका से फंसा दिए हैं। टोटल बहुत सारा वायर है क्योंकि इसमें बल्ब, इस रूम में जितना बल्ब है या फिर जो भी है यहाँ से कनेक्शन किया है तो इसमें बहुत सारा वायर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस, इसमें भी हम लगा के टेप मार दिए हैं फ़ैन का वायर को, और दोनों हम टेप मार देना है अच्छे से। और टेप मारने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे तो सबसे पहले हम इसका एक फ्लैश जला देते हैं, मोबाइल का फ्लैश, ताकि आपको साफ साफ यहाँ पे दिखेगा। आप देख आप देख सकते हो, आप यहाँ पे आपको साफ साफ दिख रहा है। ये जो रॉड है ये छत का रॉड है और छत का रॉड में ये एक्सटेंशन रॉड फंसा हुआ है और ये जो वायर है ये वायर भी उसी रॉड में फंसा हुआ है। ये आप देख सकते हो इस तरीका से ये ये लोहा है छत का और उ, और उसी छत के ही रॉड जो है उसमें एक्सटेंशन रॉड भी फंसा हुआ है और ये वायर भी फंसा हुआ है। ये आप देख सकते हो इस तरीका से यहाँ यहाँ एक साइड से गया हुआ है, दूसरे साइड से आके यहाँ पे फंसा हुआ है। तो आपको अच्छे से फंसा के उसके बाद इसके स्क्रू को भी बहुत ही अच्छे से टाइट कर देना है। और यहाँ पर जितना भी स्क्रू है उसको भी आपको अच्छे से टाइट करने करने के बाद सारे लॉक को लगा देना है। और लॉक को लगाने के बाद इसका जो नीचे वाला ढक्कन है उसे हम ऊपर कर देंगे ताकि सारा का सारा वायर जो है ढक जाए। इसके अंदर आपको सारा का सारा वायर डाल देना है ताकि ये दिखने में अच्छा लगे। और यहाँ पर जो प्लेट था उसे हम यदि लगा देंगे तो ये आपको एक भी वायर नहीं दिखेगा, आपको दिखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। हम इसे इंस्टॉल कर दिए हैं। हम इसके स्विच को पहले ऑन कर देते हैं और यहाँ पर जो स्पीड बढ़ाने और कम करने वाला है उसे हम पूरा फोर पे डाल दे रहे हैं, पूरा फुल स्पीड पे। और जब भी हम इसके रिमोट को प्रेस करते हैं तो इसके सेंटर में एक एलईडी बल्ब जलता है। यहाँ पर आपको ब्लैक कवर दिख रहा है फ़ैन का सेंटर में एक, वहाँ पे एक वाइट कलर का एक बल्ब जलता है। ये अभी आपको ये लाइट है इसलिए आपको नहीं दिख रहा होगा, लेकिन वहाँ पर एक लाइट जलता है। चलिए हम इसे ऑन करते हैं। पावर का बटन जब हम प्रेस करते हैं एक बार तो ये रोटेट करना शुरू कर देता है। ये अभी आप देख सकते हो ये धीरे धीरे घूम रहा है, यानी कि वन के स्पीड पे ये रोटेट कर रहा है। ये जो लाल कलर का बटन है रिमोट में, ये ऑन और ऑफ का है और उसके बगल में बूस्ट का बटन है। और यहाँ पे टोटल फाइव यहाँ पे इसका स्पीड दिया हुआ है, एक से लेकर पाँच तक आप इसका स्पीड कम और ज़्यादा कर सकते हो। और जब भी हम इसका बटन को प्रेस करते हैं तो रिमोट में भी एक लाल कलर का बल्ब जलता है और फैन में भी एक वाइट कलर का एलईडी बल्ब जलता है।
और जब जब हम जब हम इसका बूस्ट बूस्ट बटन को प्रेस करेंगे तो इसका स्पीड जो है वो फुल स्पीड पे चला जाएगा और ये बहुत ही ज़्यादा स्पीड में रोटेट करेगा। यानी कि इसका जो मैक्सिमम स्पीड है थ्री सेवेंटी आर पी एम, यानी कि एक मिनट में तीन सौ सत्तर बार ये रोटेट करेगा। आप देख सकते हो अभी ये इसका हम बूस्ट का बटन को प्रेस कर दिया, ये टोटल फुल स्पीड में ये घूम रहा है। अभी मैं आपको रिमोट के बारे में थोड़ा सा बता दे रहा हूँ। यहाँ पे पावर का बटन है, यहाँ पर टोटल ये स्पीड है एक से पाँच तक, और ये बूस्ट का बटन है ऊपर में, और नीचे में इसका टाइमर सेट कर सकते हो आप दो चार छः आठ, यानी कि दो घंटा या फिर चार घंटा या छः घंटा या फिर आठ घंटा का आप इसका टाइमर सेट कर सकते हो। यदि आप इस बटन को प्रेस कर दोगे तो ये दो घंटा तक चलता रह जाएगा, उसके बाद ऑटो ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। तो इसमें आपको टाइमर का फैसिलिटी भी दिया है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। यदि आपको दो घंटे के बाद यदि आप सोए हो, दो घंटा तक आपको चलाना है फ़ैन, तो आप दो दो का बटन प्रेस करके आप सो जाओ, ये दो घंटे के बाद ऑटोमेटिक ये बंद हो जाएगा। आप देख सकते हो ये अभी फुल स्पीड में रोटेट कर रहा है। ये जो B L D C ceiling fan है, ये नॉर्मल ceiling fan के कंपेरिजन में थोड़ा सा डिफरेंट है, लुक वाइज भी थोड़ा सा डिफरेंट है, जो कि दिखने में अच्छा लगता है और रिमोट कंट्रोल है, तो आप इसे ज़रूर से बाय करना चाहोगे। यदि आपको ये ceiling fan अच्छा लगा हो तो आप इसे बाय कर सकते हो।